नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मा रोक्स के यूट्यूब एज़ूगे इसने चनल में आज के वड़ी लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे हाइड्रोसिल की दवा के बारे में हाइड्रोसिल याने के ऐसे मेडिकल कंडिशन कि जिसके अंदर पूरूस हो जो दवा याओ यूज होती है अलग-अलग जो कंडिशन्स यूज होती है तो उसके बारे में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे आज के लेक्चर में और जानेगे किस तरह से हम उसका सही इलाज कर सकते हैं तो ऐसे ही समझे कि आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में लिक ना है तो आप Medicine Course को जोईन कर सकते है, Pharma Roks के आप उपर तो ये Course को जोईन करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी Mobile Application को डॉट्स इएं लिंक आपको Description Box में मिल जाएगी तो अब आते हैं Topic Pure समझते हैं Hydro-CeoCe-Ce-B 재-C distressки- carrier पानी बरता है और उसके करण क्या है कि उसके size जो बढ़ने लगती है और उसको हम कहते है कि swelling देखने को मिलता है testis के अंदर या फिर सुजन देखने को मिलती है testicles के अंदर तो या पर जो सब्द है उसको समझते है कि hydro silk के अंदर दो words है hydro का मतलब होता है water या फिर fluid और जो cell है या फिर seal है उसका मतलब होता है swelling तो इस तरह से hydro silk जो word है पुरा उसका मतलब यह होगा कि fluid बरने के कारण जो swelling हो जाती है और यह जो swelling है वो specially पूरुसों के अंदर उनके undercoast के अंदर जो देखने को मिलती है तो यह फिर जो आप डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कि यह वाला जो undercoast है वो healthy है जिसके आसपास पानी जो प्रॉपर normal मात्रा में है और यह वाले side के आप देख सकते हैं कि जहाँ पे hydrocele की condition जो हम कहते हैं तो वहाँ पे काफी ज़्यादा fluid जो हमें देखने को मिलता है तो इसी की करन क्या होता है कि जो undercoast होती है उसकी size जो इस तरह से बढ़ जाती है और काफी स्यारा जो है वो complications होता है patient को तो आप जानते कि यह problem होने के reasons क्या है तो अलग-अलग reasons है जैसे कि injury होना pressure, inflammation, infection, sexual transmitted infections या फिर poor personal hygiene यह सब अलग-अलग reasons रहते हैं तो injury के अंदर हम देखे तो specialist हम जो कि आपको lower abdomen या फिर जो testicles के area में मानों कि किसी तरह से injury होती है वहाँ पे pressure आता है तो भी आपको यह problem जो हो सकता है दूसरा एक reason बनता है sexually transmitted infections तो उसके reason से भी आपको यह problem हो सकता है तीसरा reason main यह है कि infection कि bacteria के करण समझे कि आपको infection होता है या फिर जो parasites हो गिरा होते उनके करण आपको infection हुआ है तो वो bacteria infection के करण भी वहाँ पे पानी बर सकता है और वो area के अंदर सुजन आ जाती है फिर एक और reason है कि personal hygiene कि अगर आप अच्छे से साफ साफ है नहीं रखते तो भी यह problem हो सकता है तो एक personal hygiene भी आपे काफे important साबित होती है तो यह सब reasons बनते हैं hydrocells होने के अब समझते हैं उसके symptoms कहेगे अलग-अलग symptoms पहले तो यह है कि वहाँ पर सुजन आ जाती है जो scrotum का जो main area हो कहते हैं तो वहाँ पर पानी जो बढ़ता है fluid जो जमाओ जोता है उसके कारण उसकी size बढ़ जाती है swelling देखने को मिलती है और जैसे-जैसे उसकी size बढ़ती जाती है और swelling बढ़ने लगता है वैसे patient को जो है वो काफी ज़्यादा जो है वो दर्ध होता है फिर काफी uncomfortable जो हो feel करते है आप यह problem के करण और testis के आसपस आपको काफी heaviness जैसा जो हो feel होता है तो यह सब लग-लग symptoms है कि जैसे मैंने अभी बात की कि जो पानी बढ़ जाता है size जो इस तरह से बढ़ जाती है कि जिसके करण patient जो हो काफी uncomfortable जो हो feel करता है तब बात होती है कि इसका diagnosis कैसे होता है तो primary physical examination से भी diagnosis हो सकता है और detail में चेक करने के लिए ultrasound scan भी किया जा सकता है ultrasound scan करने से exact पता चलता है कि कितनी मातरा में पानी बढ़ा हुआ है और कितना और कौन से एरिया में पानी जो हो बढ़ा हुआ है अब बात करते हैं उसके treatment की किस तरह से ये condition को manage कर सकते है कैसे उसका ilaj कर सकते है तो ilaj के लिए सबसे पहला option ये बनता है कि आपको testicle support जो हो पहनना चाहिए कि जो main reason ये है कि testicles में सूजन आ जाती है और उसके करन आप काफी heaviness feel कर दे है तो उनको support देने के लिए आपको testicle supports पहनना होता है किस तरह से आप जो हो इसको पहन सकते है कि जिससे testicles को अच्छे से support मिलता है और दर्द वगेरा कम होता है और ज्यादा जो सूजन होती है वो भी दिरे-दिरे कम होने लगती है फिर दूसरा है कि आपको ध्यान ही रखना है कि अगर आपको ये problem है तो आपको heavy weight जो वो lift नहीं करना है ये खास आपको ध्यान रखना है कि आप वजन ना उचके और अच्छे से जो वो patient को rest करना होता है तो कोई भी ऐसा काम आपको नहीं करना होता है कि जिससे जो आपको load पड़े pressure आए और अच्छे से आपको जो वो rest करना चाहिए एटलिस 8 गंटे की निन दिनी चाहिए और उसके बाद के समय में भी आपको अच्छे से rest करना चाहिए कि जिससे ये problem जो दिरे-दिरे ठीक हो जाए अग आगे बात करते हैं दवायों के बारे में तो दवायों में सबसे पहले आप लेग सकते है चंदर प्रभावर्टी करके जो medication आती है वो आप ले सकते हैं जो अलग-अलग pharma company से herbals में जैसे की डाबर है जंडू है तो उसके ये tablets available होते हैं तो ये दो tablets आपको खास लेनी होती है दिन में दो बार एक सूबा लेते हैं और एक रात को लेते हैं और वो भी milk के साथ लेना होता है और ध्यान ये रखना है कि दो tablets के बीच में at least आप सको 8 से लेकर 10 गंटे का time interval रखना होता है आगे बात करते हैं hydronil करके homeopathic drops आते हैं तो यह यहाँ पे देख सकते कि 56 नंबर के जो drops से hydronil करके कि जो 3 cm की quantity में available होते हैं तो यह drops को use कैसे करना है तो आपको क्या करना होते हैं कि 10 से 15 drops जो है वो एक cup जितने पानी में लेना होता है और यह पानी जो है वो थोड़ा सा गुन-गुना होना चाहिए और उसको आप जो हैं वो दिन में 3 बार लेते हैं और at least 6 गंटे का time interval पे यह medication आपको लेनी होती है फिर इसी तरह से एक और option मिलता है आपको homeopathy के अंदर hydrosil को treat करने के लिए तो WL53 करके यह पर आप drops देख रहे हैं उसको भी same आपको use करना है कि 10 से 15 drops आप गुन-गुना पानी में डालो एक cup जितना पानी लेना होता है और वो अब दिन में तीन बार ले सकते हैं अब आगे बात करते हैं एंटिबाइटिक्स के पर समझे के किसी को hydrosil का problem हुआ है और यह होने का reason bacterial infections है या फिर sexual transmitted infections ही हुआ है और आगे risk है कि वहाँ पे और ज़्यदा पानी बर सकता है वहाँ पे pulse formation हो सकती है तो उसको ठीक करने के लिए एंटिबाइटिक्स लिए जाते है जैसे कि सीफा ड्रॉक्सिल का यहाँ पे एक option बनता है कि एक tablet जो वो दिन में एक बार या फिर जरुवत पढ़ने पर दिन में दो बार भी patient लेते हैं और धियान यह रखना है कि दो टाबलेट्स के बीच में एटलिस्ट आठ गंटे का आप time interval रखे उसी तरह से दूसरा एक option बनता है डाइथाल कार्बेमेजिन का तो यह भी खास एंटिबाइटिक्स के साथ patient को लेनी चाहिए तो इसके भी एक tablet या फिर दो टाबलेट्स लिए जाते हैं और सेम जैसे सीफा ड्रॉक्जिला प्यूस करते उसी तरह से आठ गंटे के time interval पे आप उसका दूसरा dose जो वो ले सकते हैं फिर बात आती है painkillers की कि अगर काफी ज़्यादा दर्द भी हो रहा है patient को के समझे के काफी ज़्यादा सुजन वहाँ पे हो गई है उसके करन दर्द हो रहा है तो दर्द को ठीक करने के कोई pain care अप ले सकते जैसे की यहाँ पे combination एक देख रहे हैं कि paracetamol है seratio peptidase and aciclofenac है तो यह combination क्या करेगा कि सुजन भी कम करेगी दर्द भी कम करेंगी अगर समझे के आपको बुखार जैसा भी रहता है hydrosal के करन तो उसको भी ठीक करने में आपको मदद करेगी फिर दूसरा option है antibiotic में कि अगर समझे के आगे के antibiotic cifadroxyl आपको suit नहीं हो रहे है फिर वो नहीं ले पाते तो आपके पास सैफिक जीम का पी option रहता है सेफाल अस्पुरिंस में से तो टैक्सिम ओ करके आप एक product देख सकते हैं और उसके अंदर potassium, kleulinate भी combination में है तो ये जो tablets होते हैं दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जे वो patient ले सकते हैं फिर बात आती है एक और एंटिबाइटिक के option की वो है ofloxacin and ornidazol की तो ये combination भी आप ले सकते हैं उसके लावा erythromycin जो है वो एंटिबाइटिक के अंदर तो उसके एक tablet दिन में दो बार या फिर आप दिन में एक बार जे वो ले सकते हैं इरिथ्रोमाइसिन भी समझे शूट ना हो रहा है तो आपके पास एजिथ्रोमाइसिन का option रहता है कि 500 mg में आप यूज करते दिन में एक tablet आप ले सकते हैं और उसके 250 mg का भी आपके पास option रहता है कि ये जो tablet है वो दिन में दो बार जो आप ले सकते हैं अब बाद आती है कि अगर एंटिबायोटिक्स पेशन ले रहा है पेन किलर्स ले रहा है तो उसके करण उसको एसिडिटी वगएरा हो सकती है पेट में एसिड जो ज़्यादा बन सकता है तो वो ना हो या फिर वामिटिंग वगएरा ना हो पेट में कोई uncomfortable फिल ना हो इसलिए ओमी प्राजल या फिर उसके साथ जो combination में डॉम पेरिडॉन है ले सकते कि जैसे कि यहाँ पेखम product देख रहे है नोगा से D करके तो वो पेशन ले सकते है और उसको इस तरह से लेना होता है कि एक tablet लिनी होती है खाना खाने के 30 मिनिट पहले जिससे आपके सेरेड के अंदर acid का production कम होगा और जो दवाईयों के side effects जो है वो कम हो सकती है फिर जब आपका hydrosil ठीक हो जायता तो वो recover होने के बाद कई बार क्या होता है कि एंटिबायोटिक्स लिए होती है आपके सेरेड में vitamins और minerals की कम हो जाती है कमजोरी जैसा कई बार आप फिल कर दे तो उसको दूर करने के लिए recover होने के बाद जो आप कोई भी multivitamin या फिर multimineral combination ले सकते हैं जैसे कि आप एक zinc को भीट करके जो हम product देख रहे है वो आप ले सकते हैं जिससे आपके अंदर फिर से stamina जो हो बना सकता है और कमजोरी वगेरा हो तो ठीक हो सकती है तो ऐसे समझों कि detail में सिखना है आपको बहुत सारी दववायों के बारे में बीमारियों के बारे में तो आप medicine course को जोइन कर सकते हैं फार्मा रोक्स के अब उपर तो ये course को जोइन करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारे mobile application को डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको description box में मिल जाएगी So good luck and all the best